हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप? इस वीडियो में बात करेंगे GT versus DC dream 11 prediction के बारे में। आप सोच रहे होंगे मैं इतना मुस्कुरा क्यों रहा हूं? दोस्तों रोज ही तो मुस्कुराता हूं आपके सामने जब आता हूं, और आज तो आपने एक बड़ा कारण दे दिया, वन मिलियन का हमारा फैमिली हो गया। तो सबसे पहले आप सभी का शुक्रिया जिन्होंने हमें सपोर्ट दिया, इतना प्यार दिया कि एक दिन फाइनली हम वन मिलियन की फैमिली हो गए हैं और हमारे यूट्यूब पे वन मिलियन सब्सक्राइबर हो गए हैं। तो सबसे पहले आप सभी का शुक्रिया। कोशिश करेंगे इस मैच में भी विनिंग का सिलसिला जारी रखें और बढ़िया से बढ़िया विनिंग करें, लेकिन हमेशा ध्यान रखें पहले दिन से मोटिव इस चैनल का ये है कि आपको सीखना है और टीम कॉपी इंकरेज मैं कभी नहीं करता हूं, ना ही कभी करूंगा। ठीक है, स्किल देने आता हूं और बहुत लोगों को स्किल दिया भी है दोस्तों। अगर आप नए हैं, हमारे टेलीग्राम चैनल में नहीं जुड़े तो हमारे फोरकास्ट परिवार का हिस्सा जरूर बने। One of the most profitable channel for audience है, मैं बहुत प्राउडली ये बोल सकता हूँ, स्पेशली आज के दिन जब हमारे वन मिलियन सब्सक्राइबर हो गए हैं। टेलीग्राम पे हम पाँच लाख से ऊपर की फैमिली है। अगर आप नहीं जुड़े, लिंक मिलेगा वीडियो की डिस्क्रिप्शन में, टॉप के कमेंट में भी मिल जाएगा, तो जरूर जुड़ जाए। यहाँ पे मेरे ऑडियोज आते हैं जो गेम चेंजर बनते हैं, मेरे वॉइस मैसेजेस के थ्रू लास्ट मिनट तक आप अपडेटेड रहोगे, बेस्ट से बेस्ट टीम क्रिएट कर पाओगे। यूट्यूब पे दोस्तों अगर आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके चलना, बेल आइकन प्रेस करके चलना, ऑल नोटिफिकेशन ऑन करके चलना। पहले मैं बोलता था वन मिलियन की ओर हम बढ़ रहे हैं, अब मैं बोलूंगा हम बहुत आगे कोशिश करेंगे और बढ़े। आप अपना सपोर्ट दिखाते जाए। जो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया मेरा दोस्त, वो भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिए। अब दोस्तों मैं आगे बढ़ूंगा, आज के मैच के बारे में बात करूंगा। दोस्तों ये जो वेन्यू है नरेंद्र मोदी स्टेडियम, अच्छा खासा है पेसर्स के लिए। पेस बॉलर्स ने यहाँ लगातार बहुत अच्छा किया है, जबकि यहाँ पे पेसर्स ने अच्छा किया है, रन्स तब भी बने हैं। तो पेस बॉलर्स और रन्स आपके लिए हमेशा ध्यान में रहने चाहिए। बाकी यहाँ पे थोड़ा सा ड्यू आता है, इसीलिए टीम चेस करना पसंद करती है। हालांकि अभी जो आपसे मैंने बताया था एफसाइटी नाम का स्प्रे यूज कर रही है टीम्स के बीच में, ग्राउंड के बीच में जो टीम्स हैं स्प्रे करवा रही हैं ताकि भाई कोई ड्यू ना रहे। ये रीजन है कि ऐसे स्प्रेस को यूज किया जा रहा है। आपको स्प्रे का भी नाम बता दिया एफसाइटी, जो आपको कोई भी नहीं बताएगा। ठीक है, अब यहाँ पे दोस्तों अगर आप देखो तीन आपको मैचेस यहाँ पे होते दिखे, ऑल थ्री मैचेस में आपको डिसेंट स्कोरिंग देखने को मिली है। पहले मैच में दोस्तों आपको गुजरात ने 168 करके डिफेंड करके दिखाया था, स्पेशली उस मैच में जब बहुत ड्यू थी उसको डिफेंड करना बहुत मुश्किल काम था, तो गुजरात के लिए बहुत तारीफ वाला काम है वो। पंद्रह में तेरह विकेट फास्ट, दो स्पिन, जो हमने बात करी थी फास्ट को ज्यादा सपोर्ट। अगले मैच में सनराइजर्स ने 162 किया और गुजरात ने उसे आसानी से चेस किया। ग्यारह में छह विकेट फास्ट, चार स्पिन, एक रन आउट। स्पिन भी गेम में आया और स्पिन गेम में आने का एक कारण है, गुजरात के पास राशिद खान है, गुजरात के पास उस मैच में नूर अहमद भी थे और ये आफ्टरनून गेम था। आफ्टरनून गेम में क्या होता है, स्पिन थोड़ा ज्यादा गेम में आता है। आपको याद होगा बहुत बढ़िया विनिंग करी थी हमने इस मैच में। देन आपको गुजरात और पंजाब का मैच, गुजरात ने 199 किया और पंजाब ने वो भी याद है शशांक सिंह और आशुतोष वाला मैच, पंजाब ने वो भी चेज मारा था। 11 में सात विकेट फास्ट है, चार स्पिन है। आपको ओवरऑल अभी भी फास्ट का जलवा दिखा, लेकिन स्पिन ने भी चार विकेट निकाले थे। टोटल सैंतीस में छब्बीस फास्ट, दस स्पिन, एक रन आउट रहा है, यानी फास्ट का ज्यादा एडवांटेज है अलॉन्ग विद रन स्कोरिंग यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। तो रन और फास्ट बॉलर्स का ध्यान रखें। अब ये ना हो कि आप राशिद जैसा बॉलर को छोड़ दो, फिर आप कहोगे यार मैंने तो आपने कहा था कि फास्ट बॉलर्स को विकेट मिलेगी, स्पिनर छोड़ दिया। क्वालिटी स्पिनर को आप तब भी नहीं छोड़ोगे, और आज क्वालिटी स्पिनर्स आपको डिस्प्ले पे मिलेंगे। और इत्तेफाक की बात है उनको मैं लेने भी वाला हूँ, क्योंकि अक्सर हैं, एक तरफ कुलदीप हैं, दूसरी तरफ नूर हैं, राशिद हैं, ठीक है। तो काफी अच्छे अच्छे आज आपको स्पिनर्स मिलेंगे। अब इस वेन्यू पे स्टैट्स देखते हैं किसके कैसे रहे हैं गुजरात के वेन्यू पे। विद द बैट आपको पहले ही याद होगा शुभमन गिल प्रिंस है इस ग्राउंड के हाईएस्ट स्कोरिंग करी है। सोलह मैच में 951 रन है, एवरेज देख लो ऑलमोस्ट 80 की। भाई तीन शतक है, चार अर्धशतक है इस ग्राउंड पे शुभमन गिल का जलवा है, बहुत बढ़िया खेलते हैं। साई सुदर्शन कम नहीं है, नौ मैच 404, 44 की एवरेज है, दो हाफ सेंचुरी है। रिद्धिमान साहा सत्रह मैच में 301 रन है, 18 की एवरेज है, दो हाफ सेंचुरी है। डेविड मिलर के 12 मैच दो सौ चौसठ, फोर्टी फोर की एवरेज, एक हाफ सेंचुरी है। ऋषभ पंत के आठ मैच में 190 रन है, इकतीस की एवरेज, एक हाफ सेंचुरी। विजय शंकर की एवरेज जरूर अच्छी है, पैंतीस की, हाफ सेंचुरी एक ही है। पृथ्वी शॉ का रिकॉर्ड इस ग्राउंड पे अच्छा है, तीन इनिंग्स में 142 रन है और 47 की एवरेज है, एक हाफ सेंचुरी। बाकी सबका भी आप स्टैट्स देख सकते हो, किसी का ज्यादा आपको बहुत बढ़िया देखने को नहीं मिल रहा, बट एवरेज सबकी ठीक ठाक है। स्पेशली अक्सर की यहाँ पे 89 रन है, 44 की एवरेज, मतलब दो ही बार आउट हुए हैं इन पांच इनिंग्स में, बाकी बार नॉट आउट गए थे। अगर आप बॉलिंग में देखो, मोहित शर्मा को ये ग्राउंड बहुत पसंद है, बारह में छब्बीस विकेट है, राशिद की तेरह में सोलह है, नूर अहमद की नौ में दस है। ये तीनों जो बॉलर्स हैं गुजरात के बॉलर्स हैं। अक्सर की आठ में आठ विकेट है, रवि श्रीनिवासन साई किशोर की पांच में छह है, ईशांत शर्मा की छह में छह, अजमतुल्लाह उमरज़ाई की तीन में चार है, उमेश यादव की पांच में चार, स्पेंसर जॉनसन एक में दो विकेट है, खलील अहमद की तीन में दो, एनरिक नोटिया की एक में एक और कुलदीप यादव की भी दो में एक विकेट है। दोस्तों ऐसी कहानी रही है इस ग्राउंड की। अब मैं आगे बढ़ना चाहूंगा दोस्तों, जहां आपको देखने को मिलेगा head to head record overall. तीन ही मैच खेली है गुजरात और दिल्ली की टीम आपस में, उसमें से दो मैच गुजरात जीती है, एक मैच जीती है दिल्ली। तो यहां जो आपको देखने को मिला दोस्तों, उसमें आपको लास्ट हेड टू हेड के मैचेस दिखा देता हूं। तीन में से दो मैच आपको पता लग गया कि भाई गुजरात ने विन किए हैं, लेकिन जो लास्ट ईयर का मैच है वो एक गुजरात जीती है, एक दिल्ली। दो हज़ार बाईस वाला गुजरात जीती थी, एक ही मैच हुआ था तब। तो जो पिछला मैच था उसमें अक्षर पटेल ने सत्ताईस रन किए थे, विकेट नहीं ली थी, लेकिन बॉलिंग से ईशांत शर्मा को दो विकेट थी, खलील अहमद को दो विकेट, कुलदीप यादव को एक विकेट, एनरिक नोटिया को एक विकेट। एक्चुअली बहुत लो स्कोर डिफेंड किया था दिल्ली ने। गुजरात से अभिनव मनोहर टॉप स्कोरर थे छब्बीस के साथ, राहुल तेवतिया बीस रन, मोहित शर्मा दो विकेट, राशिद खान एक विकेट। तो एक लो स्कोरिंग मैच दोस्तों आपको देखने को मिले था। तो अपनी ग्रैंड लीग टीम में आप बॉलिंग गलोर या लो स्कोरिंग कॉम्बिनेशन भी जरूर बना लेंगे। अब हम सेकंड हेड टू हेड देखते हैं जो दो हज़ार तेईस का ही दूसरा मैच भी था, मतलब ये मोस्ट रिसेंट है, उससे पहले जो हुआ था।
भाई वहां गुजरात ने चेस किया था स्कोर 163 मार के, वार्नर ने सैंतीस किए, अक्षर ने छत्तीस, एनरिक नोटिया दो विकेट, खलील अहमद एक विकेट, जबकि Sai Sudharsan 62 not out left hander, David Miller 31 not out left hander, Vijay Shankar 29, Rashid तीन विकेट। नोटिस करोगे इस मैच में दोनों टीम्स के टॉप स्कोरर लेफ्ट हैंडर से, इधर साई और डेविड मिलर, इधर वार्नर और Axar, all four left hander players. तो ये एक नोटिस करी थी बात, तो वो आपको बतानी भी जरूरी समझी दोस्तों। नाउ दोस्तों हेड टू हेड रिकॉर्ड आप देख रहे हो, ये ऑल थ्री मैचेस का रिकॉर्ड है। शुभमन गिल एक्चुअली एक हाफ सेंचुरी लगा चुके हैं दिल्ली के आगे, तीन मैच में 104 रन है, 34 की एवरेज है, जबकि अक्षर के तीन मैच 71 रन, 23.6 का एवरेज है, हाफ सेंचुरी नहीं है। साई सुदर्शन एक ही मैच में हिस्सा लिए थे, उसमें 62 नॉट आउट मारे थे। नॉट आउट होता है तो प्लेयर की एवरेज नहीं होती, इसीलिए एवरेज मैंने डैश लिखी थी। और भाई डेविड मिलर की 51 की एवरेज है, मतलब ये दो बार नॉट आउट गए हैं तीन इनिंग्स में। विजय शंकर की 16 की एवरेज है, ऋषभ पंत इकलौते मैच में 43 की है, क्योंकि लास्ट ईयर के दोनों मैचेस इनके मिस हो गए थे। वार्नर दो मैच 39, राहुल तेवतिया तीन मैच चौंतीस, अभिनव मनोहर दो मैच सत्ताईस, अभिषेक पोरेल एक मैच बीस, पृथ्वी शॉ दो मैच सत्रह। वैसे वार्नर और शॉ के पता है शो क्यों नहीं आया? बिकॉज मोहम्मद शमी नामक एक प्लेयर थे जो हेड टू हेड में इनको लगातार आउट कर रहे थे। मैंने मोहम्मद शमी का नाम ही नहीं रखा क्योंकि मोहम्मद शमी आज खेलने नहीं वाले, बट ये जो इनके स्कोर और एवरेज कम है पृथ्वी शॉ और वार्नर की, उसका कारण बता रहा हूँ, मोहम्मद शमी ज्यादातर इनको आउट कर रहे थे। बॉलिंग में राशिद ने तीन मैच में पांच विकेट लिए, जिसमें से पिछले one of the head to heads में तीन विकेट थी। खलील की भी तीन मैच में पांच है, बढ़िया बॉलिंग करी है। एनरिक नोटिया दो में तीन, मोहित शर्मा एक में दो, ईशांत शर्मा एक में दो, कुलदीप यादव तीन में दो। ठीक है, अब हम आगे बढ़ते हैं, हेड टू हेड भी हमने देख लिए पूरे। मैं आपके लिए दोस्तों अच्छा ऑफर लेके आऊँ आज माई इलेवन सर्कल में। अगर आपने अभी तक माई इलेवन सर्कल को डाउनलोड नहीं किया, आज एक अच्छा ऑफर है आपके लिए, डाउनलोड कर लीजिए। लिंक मिलेगा वीडियो डिस्क्रिप्शन टॉप के कमेंट में। जो आज उसी लिंक से डाउनलोड करता है आपको वन रुपीज में एक एंट्री मिलने वाली है स्पेशल ग्रैंड लीग में, जिसका टॉप प्राइस पच्चीस हजार है। ठीक है, स्पॉट भी ज्यादा नहीं है, चार पांच हजार स्पॉट रहने चाहिए। लास्ट टाइम चार हजार थे, आज मैंने चेक नहीं किया, चार से पांच हजार ही रहने चाहिए, और उसमें टॉप प्राइस ही पच्चीस हजार है, एंट्री एक रुपया। तो वो एक तरह से बहुत बड़ा गिव अवे हुआ, क्योंकि अगर एक रुपया में आपको दो तीन हजार बंदे ज्वाइन करते दिख रहे हैं, ठीक है, वो लीग कई बार फुल भी नहीं होती, तो आपको टेंशन नहीं है ना, टॉप प्राइस ही पच्चीस हजार है, नीचे भी प्राइसेस हैं, ऐसा नहीं है सिर्फ रैंक वन पे ही है। तो आप अच्छी टीम बनाते हो तो अच्छी विनिंग कर सकते हो एक ही मैच में। और ये सिर्फ न्यू यूजर्स के लिए कॉम्पिटिशन है ही नहीं इस कॉन्टेस्ट में, क्योंकि सिर्फ नए लोग खेल सकते हैं। तो अगर आप नए हैं, अपने में यकीन रखते हैं, तो डाउनलोड कर लीजिए, लिंक मिलेगा वीडियो डिस्क्रिप्शन टॉप के कमेंट में। बाकी गाइडेंस मैं आपको पूरी करने ही वाला हूँ। पहले डिपॉजिट पे दोस्तों आपको यहाँ पे C E F twenty code लगा देना है, ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा कैश भी आपको दोस्तों मिलता है। अब मैं दोस्तों आगे बढ़ना चाहूंगा, और बड़ी बड़ी लीग्स भी चलती हैं करोड़ों की, ये सारी बात हम कर चुके हैं, तो मैं सीधा सीधा अब आपको स्टैट्स पे लेके आता हूँ। ये फुल स्टैट्स इन्फो देख रहे हो, पहले इनफैक्ट आप रिसेंट फॉर्म देख रहे हो गुजरात की टीम की। देखो इन्होंने पिछले मैच में कुछ चेंजेस किए हैं, आई थिंक इस मैच में भी बड़े चेंज होंगे। भाई ऑप्शंस बहुत है इस टीम के पास, लेकिन शाहरुख खान बतौर फिनिशर लास्ट मैच खेले हैं, तेईस रन एक विकेट, तीन रन सत्रह नॉट सत्रह, पंद्रह नॉट आउट पांच।
नोटिस करोगे तो भाई टीएनपीएल में बहुत बढ़िया फॉर्म में थे जो लास्ट ईयर खेली गई है आफ्टर आईपीएल ही, लेकिन अभी लास्ट मैच में एक दो बाउंड्रीज लगा के जल्दी आउट हो गए। ठीक इनिंग थी, खराब भी नहीं थी। बाकी इनके पास और ऑप्शंस में अभिनव मनोहर है कर्नाटका के, इनका डोमेस्टिक फॉर्म तो अच्छा था, आईपीएल में ठीक नहीं खेले इस साल। बाकी सबकी आप फॉर्म देख सकते हो। देखो मिलर अगर फिट हैं उनकी कमबैक होनी तय है, बट अभी थोड़ा सा शक है कि वो फिट है कि नहीं, क्योंकि डेढ़ हफ्ता बोला था इन्होंने और ऑलरेडी हो ही गया है ऑलमोस्ट एक हफ्ता तो, बट देखते हैं कि ठीक हुए हैं कि नहीं। बाकी बॉलिंग में ऑप्शंस बहुत है। देखो स्पेंसर जॉनसन ऑस्ट्रेलिया में तो बहुत बढ़िया करके आ रहे थे, यहाँ उतनी विकेटें नहीं मिली है, बट खराब बॉलिंग नहीं करी। इस वेन्यू पे भी जो पहला मैच था मुंबई के आगे उसमें दो विकेट इन्होंने निकाले थे। नूर अहमद को अगर आप देखोगे one zero one two one five one three, यानी कि विकेटें मिली हैं जब भी ये खेल रहे हैं रिसेंट फॉर्म में। अब आईपीएल में क्या करते हैं वो देखना होगा, ठीक ठाक ही खेले हैं अभी तक। ओवरऑल सबका आप रिकॉर्ड देख रहे हो, मैंने किसी का मिस नहीं किया, जिसका आपको देखना है आप अपनी मर्जी से देख सकते हो। मैं दोस्तों इनकी लाइनअप पे आ गया हूँ। जो इनकी लाइनअप है ना काफी इंटरेस्टिंग है, मेरे को लगता है इसमें चेंज हो सकता है, क्योंकि भाई देखो आप पास अजमतुल्लाह उमरज़ई अगर फिट हो गए हैं, डेविड मिलर अगर फिट हो गए हैं, डायरेक्टली टीम में आएंगे। फिर मैथ्यू वेड को भी जाना पड़ेगा, लेकिन उसके लिए साहा को आना पड़ेगा। तो ये टीम में काफी इंजरी थी, लेकिन चार पांच दिन का इनको आराम मिला है, काफी टाइम बाद खेलने आए हैं, तो I think Saha fit हो सकते हैं। साहा नहीं तो एटलीस्ट आपको डेविड मिलर, नहीं तो डेविड मिलर नहीं तो उमरज़ई, कोई तो फिट हो जाएगा। तो गुजरात की टीम में चेंजेस होने वाले हैं आज के मैच में। पिछले मैच में इनके लिए शुभमन गिल, साई सुदर्शन खेले थे, मैथ्यू वेड है, Vijay Shankar, Abhinav Manohar, Rahul Tewatia, Shahrukh Khan, Rashid Khan, Noor Ahmad, Umesh, Spencer Johnson, Mohit Sharma. Bowling ठीक लगी मुझे, उमेश अगर बढ़िया काम करते तो बाकी बॉलर्स काफी अच्छे ऑलरेडी हैं। अच्छा, दर्शन नलकंदे का एक विकल्प है, अगर ये चाहें छठा बॉलिंग ऑप्शन रखना, दर्शन नलकंदे को खिला सकते हैं। बाकी देखना होगा कि टीम कैसे उतरती है, किसके साथ उतरती है। इनका टॉप थ्री खासा स्ट्रॉन्ग है, स्पेशली मुझे लगता है Shubman Gill and Sai Sudharsan are very good as partners, दोनों काफी कॉम्प्लीमेंट करते हैं एक दूसरे को। गुजरात का सीजन बैलेंस्ड रहा है, तीन मैच जीते हैं, तीन मैच हारे हैं छह में से, तो ना कोई बहुत बढ़िया ना कोई बहुत खराब, बैलेंस्ड रहा है। आगे के मैचेस इनके दिल्ली और पंजाब से हैं, जो अगेन मिडल टेबल में है, इनके पास अच्छी अपॉर्चुनिटी है मैचेस जीतने की। देखते हैं क्या करती है गुजरात की टीम। शुभमन गिल ने दोस्तों इकतीस आठ छत्तीस एटी नाइन not out उन्नीस सेवेंटी टू की है, इनका रिकॉर्ड इस ग्राउंड पे बहुत बेहतरीन है। साई सुदर्शन पैंतालीस सैंतीस पैंतालीस तैंतीस इकतीस पैंतीस, हर मैच में बंदा थर्टी प्लस कर रहा है, हर मैच में बंदा फिफ्टी माइनस कर रहा है, मतलब हाफ सेंचुरी तो नहीं आई लेकिन स्टार्ट सब में किया और बढ़िया किया है। मैथ्यू वेड इकलौता मैच जो खेले चार रन। विजय शंकर ने कोई खास परफॉर्मेंस नहीं दी, हर मैच में स्लो ही खेल रहे हैं, कोई बहुत बड़ी परफॉर्मेंस नहीं आई है। अभिनव मनोहर का एक मैच में बल्लेबाजी आई, उसमें एक रन। राहुल तेवतिया हर मैच में ट्वेंटीज में आपको स्कोर दे रहे हैं, फिनिशिंग कर रहे हैं। शाहरुख ने आके चौदह रन लगाए थे, एक दो बाउंड्रीज लगाई थी। मैं कहूंगा कि तेज खेलने का इंटेंट था तो बढ़िया था। बाकी हमारे जो कैप्टन थे लास्ट मैच में, उन्होंने ही मैच जिताया था, आखिरी बॉल पे चौका लगा के राजस्थान के सामने, चौबीस not out की इनिंग थी वैसे राशिद खान की। ओवरऑल सबका आप स्कोरिंग देख सकते हो, सबका मैंने लिखा है। अगर आपको कहीं पे ये साइन देखने को मिलता है, जो ये साइन है, इसका मतलब है बंदा खेला है मगर बल्लेबाजी नहीं आई। और कहीं एन लिखा दिखे एन फॉर not play, ठीक है। इसका मतलब पहला मैच नूर अहमद खेले नहीं, दूसरा खेले नहीं, तीसरे मैच में बल्लेबाजी नहीं आई, चौथे में आई नहीं, पांचवें में चार रन, छठे में जीरो not out. तो ऐसा आपको स्कोरिंग मैंने दर्शाया है दोस्तों। अब दोस्तों आप देख रहे हो इनकी बॉलिंग, बॉलिंग गुजरात हमेशा से बढ़िया रखने की कोशिश करती है और आपको पावर प्ले में स्टार्ट में देखने को मिलते हैं उमेश यादव। देखो कुछ मैचेस में इनको डेथ में मिली ओवर, कुछ, कुछ मैचेस में नहीं मिली। पहला, तीसरा, पांचवा और सीधा बीसवां ओवर उमेश को मिला। फिर चार ओवर तो उमेश आपको दे ही रहे हैं, जिसमें पावर प्ले में अच्छी खासी गेंदबाजी करेंगे। चार ओवर आप करते देख रहे हो उमेश को, जिसमें तीन ओवर तो मैं मान के चलो आएंगे ही, एक ओवर कट भी सकता है। मोहित शर्मा आपके इंपैक्ट बॉलर के तौर पे आते हैं, पूरे ओवर करते हैं, प्रोफेशनल डेथ बॉलर हैं, डेथ में ही इनका मेन काम रहता है, स्टार्ट में नहीं आते। ट्वेल्थ, फोर्टीन, सेवनटीन, नाइनटीन ओवर। तो कोई बोले अगर आप पे से डेथ बॉलर बता दो तो मैं हमेशा ओवर लिखता हूं, जिससे आपको अंदाजा लग रहा है डेथ बॉलर मोहित शर्मा है। राशिद के चार ओवर आनी है, छह मैच चौबीस ओवर, इससे ज्यादा कैसे ही डालेंगे, ठीक है, और छह विकेट भी हैं। उमर जाए चार मैच तेरह ओवर चार विकेट, यदि ये खेलेंगे पावर प्ले बॉलर है उमेश यादव के साथ। नूर अहमद के चार मैच में सोलह ओवर है, जैसी पावर प्ले खत्म होता है आ जाते हैं, विकेट तीन है। स्पेंसर जॉनसन से मुझे उम्मीद बहुत थी, दस करोड़ में लिया है, प्लेयर खराब नहीं है, एक दो कैचेस भी ड्रॉप हुए हैं, अनलकी रहे हैं, मेरे को ध्यान है क्योंकि मेरी टीम में थे, उसमें कैचेस ड्रॉप हुए थे इनकी बॉलिंग पे। चार ओवर ये भी करने चाहिए, चौदह ओवर चार मैचेस में तीन विकेट है। दर्शन नलकंदे अभी खेले नहीं लास्ट मैच, वैसे इनके तीन मैच में तीन विकेट थी और साई किशोर ने दो मैच में दो विकेट निकाले हैं। पिछले मैच में यही इनके बॉलर्स यूज थे, तो इन्होंने ही पूरे ओवर अपने कर दिए थे। ये पांच बॉलर ही यूटिलाइज हुए थे, मोहित, उमेश, राशिद, नूर और स्पेंसर, ठीक है। अगर ओमरजाई आएंगे वो आपके पास एक अच्छे ऑप्शन बन जाते हैं जो पावर प्ले में गेंदबाजी करते हैं। बाकी फुल स्टैट्स इन्फो आप गुजरात के देख लो, एक बार पहले बेंच देख लो। बेंच पे भी क्योंकि काफी इन्होंने चेंजेस करे हैं। साहा ने तीन मैच खेले, उन्नीस, इक्कीस, पच्चीस, इनफैक्ट चार मैच खेले हैं, ग्यारह रन भी किए, फिर दो not play. Kane Williamson दो मैचेस खेले थे, एक में छब्बीस, दूसरे में एक रन किया था, आपको याद होगा बिश्नोई ने तगड़ा कैच पकड़ा था। Then David Miller बारह, इक्कीस और फोर्टी फोर not out, तीन मैच खेले हैं और फोर्टी फोर not out इनकी मैच विनिंग पारी थी, बट उसके बाद इंजर्ड हो गए थे। बाकी किसी का कोई सब्सटैंशियल स्कोर नहीं है। अमरजाई के सत्रह ग्यारह हैं। इस टीम का ही बेंच पे ज्यादा स्कोरिंग है, बाकी टीम्स को तो बेंच में स्किप कर देता हूँ। इन्होंने एक्चुअली चेंजेस काफी किए, इनफैक्ट दिल्ली ने भी किए हैं, ये दोनों टीम्स ने ही सबसे ज्यादा चेंजेस किए हैं, तो दोनों का बेंच थोड़ा अच्छे से देख के चलना। फुल स्टैट्स इन्फो दोस्तों आपको पता ही है, जिसका स्कोर आपको देखना है आप देख लो, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, सब लिखा हुआ है, जिसका स्कोर देखना है देख लो। ऐसे ही बॉलिंग में आपको जिसका स्कोर देखना है आप देख सकते हो। ये फुल स्टैट्स इन्फो है टी ट्वेंटी करियर के, आईपीएल स्टार्ट से मैंने पहले लिखे थे। दोस्तों दिल्ली की भी आप हर प्लेयर की रिसेंट फॉर्म देख सकते हो, दिल्ली भी काफी चेंजेस कर रही है। देखो मैं कुछ बातें करूंगा क्योंकि लास्ट मैच में चेंजेस हुए हैं मेरे भाई, तो मेरे को मजा आता है हर चीज के बारे में हम थोड़ा डिस्कशन करें तो। जेक फ्रेजर में मेरा ऑडियो सुना था, ये प्लेयर रुकता नहीं है, ये सिर्फ मारने जाता है, इस प्लेयर के दो ही गियर हैं, या तो फर्स्ट गियर या फिफ्थ गियर। स्पिनर्स के आगे कई बार फर्स्ट गियर लग जाता है अगर क्वालिटी ऑप्शन हो तो, जैसे राशिद खान, जैसे नूर अहमद। लेकिन लास्ट में कृणाल पांड्या लगा दिया, कृणाल तो मारेंगे, कृणाल को तो मार ही सकते हैं, वो डार्टर्स डाल रहे थे सीधी सीधी बॉल। और पेसर्स को तो जेक फ्रेजर मैकगर्क छोड़ते नहीं है, बहुत मारते हैं और ये रुकते नहीं है, एक ही गियर है, मारने ही जाते हैं सीधा। 41 14 54 42 26 14 70। रिसेंट फॉर्म बहुत बढ़िया था, इनके हेड कोच के फेवरेट प्लेयर हैं जेक फ्रेजर मैकगर्क। जब क्योंकि मेरे को याद है बिग बैश पे कमेंट्री करते थे रिकी पॉन्टिंग, जो अभी दिल्ली के हेड कोच हैं, और उस टाइम पे रिकी पॉन्टिंग बहुत ज्यादा, बहुत ही ज्यादा तारीफ करते थे जेक फ्रेजर मैकगर्क की, और आज लेके आ गए हैं दिल्ली की टीम में उनको। देन ऑप्शंस में आपके पास और ऑप्शंस है, स्वास्तिक चिकारा मुझे पसंद है, जब भी खेलेंगे ध्यान रखना, इनकी फुल कहानी पहले मैच में मैंने आपको बताई थी, ठीक है। बाकी आपके पास ऑप्शंस तो बहुत है। लास्ट मैच में ट्रिस्टन स्टब्स को उतना काम नहीं मिला, लेकिन सीजन में बढ़िया कर रहे हैं। एनरिक नोटिया अच्छा नहीं कर पाए, लिजार्ड विलियम्स आ चुके हैं बॉलिंग में, साउथ अफ्रीका की डेथ बॉलर हैं, ध्यान रखना कभी खेल जाए तो फॉर्म में उनकी दो दो विकेट कई बार आपको देखने को मिल रही है। तो लास्ट टाइम टीम ने ना कुछ अलग ही टीम खिलाई थी, सारे ओवरसीज प्लेयर्स बैटर रख लिए और बॉलिंग इंडियन टीम कर दी। मतलब बॉलर देखो, अक्षर, कुलदीप, मुकेश, ईशांत, खलील। इत्तेफाक की बात है पांचों इंटरनेशनल खेल चुके हैं इंडिया से और पांचों इकट्ठे आपको इनके टीम में भी दिख रहे हैं। और वार्नर, पृथ्वी शॉ अच्छी ओपनिंग है, then Jake Fraser McGurk, then Rishabh Pant, Tristan Stubbs, Shai Hope, Abhishek Porel. यार ये शाई होप का ऑर्डर ना इस मैच में शायद ऊपर पुश कर दिया जाए, मेरे को ये फीलिंग है, क्योंकि भाई अगर आपको वैसे तो राशिद खान पे शाई होप वनडे में आउट हुए हैं, बट शाई होप ना खेले बहुत है राशिद को, पता है क्यों? वेस्ट इंडीज और अफगानिस्तान ने इन पर्टिकुलर ओडीआई सीरीज बहुत खेली है, तो जब आप मैचअप देखोगे आपको दिखेगा शाई होप राशिद के आगे तीन बार आउट है, but at least Jake Fraser McGurk से तो बेहतर टैकल कर लेंगे मेरे हिसाब से जो शाई होप राशिद खान को। बाकी राशिद टैकल हो गए, उसके अलावा तो जेक फ्रेजर मैकगर्क फिर रुकने नहीं वाले, तो ये चीज है। बाकी सब आपको देखने को मिल रहे हैं, बट जेक का मेरा डर रहेगा राशिद के आगे, इसीलिए शायद मैं जेक को नहीं रखूंगा। इंटरेस्टिंग रहेगा, पॉन्टिंग का स्ट्रेटेजी लगाते हैं जेक के साथ, क्योंकि वो अच्छे से बखूबी जेक फ्रेजर मैकगर्क को जानते हैं। अब यही मैंने लिखा है, छह में से दो मैच टीम ने जीते हैं, चार मैच हारी है दिल्ली की टीम। देन यहाँ पे इनकी स्कोरिंग भी आओ एक बार सबकी देख लेते हैं। देखो डेविड वार्नर ने टूर्नामेंट स्टार्ट अच्छा किया था, उनतीस, फोर्टी नाइन, फिफ्टी टू, पिछले तीन मैच में अठारह, दस, आठ, और जिस तरीके से भी आउट हुए वो भी दिक्कत आई है। दो मैच खेले नहीं पृथ्वी शॉ, फिर 43, 10, 66, 32, इनफैक्ट वार्नर से ज्यादा रन कर रहे हैं। जेक फ्रेजर मैकगर्क एक ही मैच खेले, 55 किए उसमें सीधा। ऋषभ पंत 18, 28, 51, 55, 141, बढ़िया खेले हैं और हम सब चाहते हैं ऋषभ पंत बढ़िया खेले। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में विकेट कीपर की स्लॉट की लड़ाई चल रही है, अब तो दिनेश कार्तिक भी उड़ गए हैं भाई, वर्ल्ड कप ईयर में कुछ हो जाता है दिनेश कार्तिक को अलग। बाकी Tristan Stubbs 5, 44 not out, 0, 54, 71 not out, 15 not out, ये दिल्ली का बेस्ट बैटर रहा है। अगर आपने मैचेस देखे हैं आप मुझसे एग्री करोगे, ये बेस्ट बैटर रहे हैं दिल्ली के, ठीक है। और इन्होंने स्पिन हो फास्ट हो सबको रन लगाए हैं। शाई होप 33 और 11 नॉट आउट, दो ही मैच खेले हैं, बीच में चार मैच वो नहीं खेले। Abhishek Porel 32 not out 9, 9 not out 0, 41 और अक्षर पटेल 21, 15 not out 7 not out 0, 8। बाकियों का परफॉर्मेंस आप रीड आउट कर सकते हो। मैं एक बार आपको बॉलिंग पे लेके चलता हूँ, जहां इन्होंने विकल्प बहुत यूज किए।
लेकिन मैंने आपको बताया लास्ट मैच में सिंपल गए थे ये पांच बॉलर्स के साथ, तो पहले हम उन्हीं पांच पे बात करेंगे। खलील अहमद हर मैच चार ओवर करने वाले बॉलर है। कुलदीप यादव जब जब खेलते हैं चार ओवर करते ही हैं। मुकेश कुमार भी आपको चार ओवर करते दिख जाएंगे, अक्षर भी चार ओवर, ईशांत भी चार ओवर। ईशांत को तो सीधा ट्वेंटी ओवर भी मिल रहा है, सीधा का सीधा ट्वेंटी ओवर मिल रहा है ईशांत शर्मा को, ये देख रहे हो आप रेगुलर बेस पे। और रसल को जो इन्होंने बॉल डाली थी ना, वो बोल्ड वाली बॉल मेरे को भूलती नहीं है, वो बहुत बढ़िया बॉलिंग थी, ठीक है। बाकी उसके अलावा थोड़े रन तो पड़े हैं ईशांत को, इसमें मैं एग्री करूंगा। पांच मैच पंद्रह ओवर चार विकेट हैं, जबकि अक्षर की छह मैच बीस ओवर चार विकेट है। मुकेश कुमार तीन मैच ग्यारह ओवर पांच विकेट, यानी विकेट टेकर बॉलर हैं, टीम के डेजिग्नेटेड डेथ बॉलर हैं, क्योंकि भाई देखोगे तो फिफ्टींथ नाइनटीन्थ ओवर किया था, जनरली डेथ बॉलिंग के लिए जाने जाते हैं। कुलदीप यादव तीन मैच बारह ओवर छह विकेट, विकेट टेकर हैं। लास्ट मैच पे आपने देखा इन्होंने लखनऊ के आगे विकेट निकाली थी तीन तीन, और कप्तान राहुल को भी आउट किया। खलील की छह मैच में नौ विकेट है, ये तीन ओवर स्टार्ट में डाल रहे हैं, एक ओवर बाद में डाल रहे हैं, आ रहे हैं और फिर इंपैक्ट आउट हो जाते हैं। और खलील की बॉल बहुत घूम रही है, स्विंग हो रही है। और ये ग्राउंड कौन सा है? गुजरात का, जहां पे मोहम्मद शमी गेंद लहराते थे, खलील अहमद भी वो काम कर सकते हैं। तो क्या शुभमन गिल को तंग कर सकते हैं? क्योंकि शुभमन गिल काफी लोगों के सीवीसी होने वाले हैं। तो ये चीज देख के चलना। बाकी मेरे को पसंद कौन है, ये ग्राउंड पे स्विंग काम आ सकती है। अगर रिकी पॉन्टिंग चाहें झाई रिचर्डसन को यूटिलाइज कर सकते हैं, क्योंकि उनकी इस ग्राउंड पे स्विंग काम किया, लेकिन प्रोवाइडेड उनको अगर पहला और तीसरा ओवर दें, ना कि एकदम एंड में। खलील के साथ इनको स्टार्ट में यूज करना पड़ेगा, फिर रिचर्डसन काम किया, क्योंकि जो रिचर्डसन एक मैच खेले थे उसमें इनको पावर प्ले में नहीं दिया था ओवर, मतलब पहले चार पांच ओवर में तो दिया ही नहीं था, तो फायदा नहीं हुआ था। झाई रिचर्डसन को उस मैच में अच्छा यूटिलाइजेशन नहीं मिला था। बाकी एनरिक नोटिया पटाई करवा रहे हैं, भले ही चार मैच में छह विकेट है, बाकी इन तीनों की तो विकेट ही नहीं है। बाकी आप बॉलिंग फिगर्स और मैचेस रीड आउट कर सकते हो, प्लस क्या स्टाइल रहता है मैं हर पेज पे लिखता हूँ, ये हर पेज पे लिखता हूँ मैं, ताकि जब भी आप ध्यान दे रहे हो आपको याद ही रहे कौन क्या करता है, ठीक है। बेंच पे इनके कोई ज्यादा स्कोरर बड़े हैं नहीं, बड़े उन्होंने चेंजेस बहुत किए। अब जैसे किसी का आपको रीड आउट करना है, लेट से रिकी भुई, पहले मैच तीन, दूसरे मैच जीरो, अगले चार not play. Sumit Kumar दो रन, अगले मैच में बल्लेबाजी नहीं आई, फिर not play, फिर सात रन, फिर not play, फिर not play, ठीक है। ऐसे किसी का भी रीड आउट कर सकते हो। मैं दोस्तों फुल स्टैट इन्फो पे ले आऊंगा, जिसका आपको रीड करना है कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। मैचअप पे हम आ जाते हैं। मैचअप हमें काफी देखने हैं, क्योंकि देखो गुजरात की टीम में तो लाइनअप भी चेंज हो सकती है, तो मैं आपको काफी प्लेयर्स के मैचअप दिखाऊंगा, ध्यान से सुन लेना मेरी बात, ठीक है। मजेदार काम होगा यहाँ पे। शुभमन गिल ने तो आपको पता है खेलना है, फोकस कर लेना, ठीक है। शुभमन गिल के जो मैचअप है उसमें एनरिक नोटिया के आगे ये तीन बार आउट है। अच्छा, एनरिक नोटिया अगर खेल रहे हैं तीन बार आउट किया, समझ गए। खलील अहमद के आगे दो बार आउट है, और स्टार्ट में खलील अहमद डाल रहे हैं पहला तीसरा पांचवा ओवर, गेंद लहराती है, ग्राउंड भी ऐसा है जहां गेंद लहराती है यानी स्विंग होती है। बट शुभमन गिल यहाँ के प्रिंस हैं। बट ये मैचअप अगर होता है ग्रैंड लीग में, हम इसके ऊपर काफी विचार करेंगे। बाकियों के आगे ये बढ़िया खेले हैं, तो स्टार्ट में खलील है, उसके अलावा बढ़िया ही खेले हैं। साई सुदर्शन कोई दिक्कत नहीं आई, नॉट आउट ही गए थे इकलौता मैच जो खेला था इन्होंने दिल्ली के सामने। मैथ्यू वेड झाई रिचर्डसन के आगे तीन बार आउट है, अक्षर के आगे एक बार वनडे में कुलदीप और वनडे में ही ईशांत शर्मा। तो कोई बहुत बड़ा मैचअप नहीं है। अभी तक जो मुझे बेस्ट मैचअप देखने को मिला वो झाई वर्सेस मैथ्यू वेड है एंड खलील वर्सेस शुभमन गिल है दोस्तों। विजय शंकर अक्षर ईशांत और कुलदीप पे एक एक बार आउट है। राहुल तेवतिया एक बार एनरिक नोटिया, एक बार अक्षर, एक बार ईशांत पे आउट है। ईशांत ने दो गेंद डाली उसमें आउट कर दिया। और शाहरुख खान खलील अहमद पे दस गेंद चार रन तीन बार आउट है। तो खलील ने शाहरुख को तंग किया है, ठीक है। बाकी अब रिद्धिमान साहा की बात करते हैं, हो सकता है खेल जाए बतौर विकेट कीपर। एनरिक नोटिया दो बार, कुलदीप एक बार, खलील एक बार, ईशांत एक बार। सबसे ज्यादा नाम खलील अहमद का ही आ रहा है। देन डेविड डेविड मिलर मुझे कहना चाहिए। कुलदीप यादव के आगे दो बार टी ट्वेंटी, दो बार वनडे। अच्छा, यहाँ एक थ्रेट है कुलदीप यादव का, अच्छा मैचअप है। बाकियों के सामने एक आधी बार ही आउट है, कुछ खास मुझे देखने को नहीं मिला। एनरिक नोटिया के आगे थोड़े स्लो हैं। उमर जाए एक बार मुकेश पे आउट हुए हैं। तो सबसे ज्यादा जो मैचअप है खलील का ही आपको देखने को मिल रहा है। अब दिल्ली की टीम पे आते हैं। सबसे पहले डेविड वार्नर और पृथ्वी शॉ को मिलेंगे, दोनों ओपनर्स। दोस्तों देखोगे तो यार वार्नर तो पांच बार आउट हुए हैं उमेश यादव पे, दो बार टी ट्वेंटी में, इनफैक्ट दो बार वनडे में मुझे कहना चाहिए, और पांच बार टी ट्वेंटी में, ठीक है। पहले टी ट्वेंटी का है, पांच बार टी ट्वेंटी, दो बार वनडे। मोहित ने एक बार आउट किया, उमर जाय ने वनडे में किया। और ये वनडे मैच याद है, आई थिंक वानखेड़े वाला मैच है जिसमें मैक्सवेल ने दो सौ मारे थे। सेम मैच में उमर जाई वार्नर को आउट किए थे, हमने वार्नर को ड्रॉप किया था, वो मैच बहुत बढ़िया गया था हमारे लिए, ठीक है। और स्पेंसर और लिटिल के आगे नॉर्मल है। पृथ्वी शॉ उमेश पे दो बार आउट हुए, राशिद पे एक बार आउट हुए हैं। भाई मैं बड़ा इंटरेस्टेड हो रहा हूँ यार, ये उमेश, उमेश ने ज्यादा ही नहीं आउट किया, बट ये ग्राउंड पे स्विंग भी है, ये मैंने आपसे पहली बात करी, बट मुश्किल हो जाता है उमेश को पिक करना, पता नहीं वो। हालांकि अगर आपको किसी मैच में लेना ही है, इंकरेजमेंट इसी मैच में मिलेगी, क्योंकि यहाँ पे वार्नर को, यहाँ पे पृथ्वी शॉ को आउट किया उमेश ने। फ्रेजर मैगर्क का नॉर्मल है, इंटरेस्टिंग रहेगा राशिद को कैसे खेलते हैं। स्पेंसर जॉनसन को तो चौका छक्का लगाया था, दो गेंद जो खेले थे उसमें, तभी तो दस रन है। आठ में छह राशिद के आगे थोड़ा स्लो खेले हैं। ऋषभ पंत, ये राशिद पर दो बार आउट है और स्ट्राइक रेट ठीक ठाक है। हालांकि एक लेफ्ट हैंडर से आप उम्मीद करते हो राशिद को संभाल लेंगे, बट ये दो बार आउट हुए हैं। उमेश ने इनको भी एक बार आउट किया, लेकिन उमेश की पिटाई भी उन्होंने करी है, सोलह में थर्टी नाइन रन लगाए हैं। अब हम शाई होप, ट्रिस्टन स्टब्स, इन सब का भी मैचअप देखेंगे। देखो मैं सबसे पहले जो बात कर रहा हूँ ट्रिस्टन स्टब्स की, उसमें मैचअप ये ज्यादा है ही नहीं, बट मेरे को इंटरेस्ट पता है क्या आया, जो देखते ही मैं हैरान हुआ, बहुत ज्यादा लोग नहीं है जो अफगानिस्तान के स्पिनर्स को अच्छे से खेल रहे हैं। ट्रिस्टन स्टब्स में नौ में बाईस रन लगाए, अच्छा यार, और नूर अहमद को भी दस में बीस। ये राशिद और नूर दोनों को ही मार रहे हैं, एक चाइना मैन है एक लेग स्पिनर है, और दोनों पास वेरिएशन है तगड़े तगड़े। तो भाई ये स्टब्स की तारीफ बनती है। जॉश लिटल ने एक गेंद डाली है उस पर आउट किया है। शाई होप नॉर्मल है, लेकिन राशिद के आगे ये टी ट्वेंटी में तो चलो तेरह में नौ रन, विकेट जीरो है, बट वनडे में तीन बार आउट है, ठीक है। और वनडे में खेले भी बहुत है यार, अफगानिस्तान वेस्ट इंडीज आपस में बहुत मैच खेली है। राशिद को एक बॉल लगी, अभिषेक पोरेल को आउट किया, और यहाँ अक्षर पटेल, राशिद पे दो बार आउट, अच्छा ठीक है, उमेश पे दो बार आउट, मोहित शर्मा पे एक बार आउट। सबसे ज्यादा मैचअप जो है ना ये राशिद और उमेश का देखने को मिला दिल्ली के आगे। सब बातें हमने कर ली, अब हम अपनी टीम क्रिएट करने फटाफट से चलते हैं। तो दोस्तों जब विकेट कीपिंग सेक्शन पे आप आ गए, आपको ऋषभ पंत तो देखने को मिलेंगे, लेकिन साथ में कंफ्यूजन है कौन खेलेगा, क्योंकि दोस्तों रिद्धिमान साहा और मैथ्यू वेड अभी क्लैरिटी नहीं है कि गुजरात की टीम में कौन खेलेगा। लास्ट मैच मैथ्यू वेड खेले थे, मैं इनके बारे में आपको बता दूं यार ये लेफ्ट हैंडेड प्लेयर है, ये खेलते बहुत अच्छा है, ऑस्ट्रेलिया के लिए उन्होंने बहुत दमदार फिनिशिंग भी कर रखी है, लेकिन ये आईपीएल में अभी कभी तक हिट नहीं हुआ। आईपीएल में इनका कोई बहुत अच्छा नॉक नहीं आया। मैं ये नहीं कह रहा आ नहीं सकता, बिल्कुल आ सकता है, क्योंकि इन्होंने ऑस्ट्रेलिया के लिए भी वो काम करा है, डोमेस्टिक सीरीज में जो ऑस्ट्रेलिया बिग बैश लीग है उसमें भी बहुत काम किया है, और ये टॉप स्कोरर रहते हैं वहाँ पे, काफ़ी अच्छी स्कोरिंग करते हैं, और अगेन विकेट कीपर भी हैं तो कैचेस स्टंपिंग के भी पॉइंट है। लास्ट टाइम इन्होंने राशिद पे कुछ कैचेस ड्रॉप कर दिए थे, राशिद पे कीपिंग करना आसान नहीं है, तो मे बी हो सकता है साहा अगर हल्के से भी फिट हो गए तो कम बैक डायरेक्ट हो सकती है। तो हम सबसे सेफ अभी गए हैं ऋषभ पंत को लेके। हमारे पास अभिषेक पोरेल भी है जो इंपैक्ट सबके तौर पर बैटिंग कर रहे हैं, और साथ में शाई होप, जिनसे होप मुझे बड़ी है, लेकिन उनको बल्लेबाजी क्रम थोड़ा नीचे दिया था लास्ट मैच में सरप्राइजिंगली, क्योंकि वो प्लेयर वन डाउन के है, इससे नीचे उनको अगर दो तो वो थोड़ा सा स्लो हो जाते हैं, तो शाई होप को अभी मैं कंसिडर ज़्यादा नहीं कर पा रहा। बी आर शरद कर्नाटका के डोमेस्टिक विकेट कीपर है, झारखंड के डोमेस्टिक विकेट कीपर हैं, यहाँ भी, यहाँ पे कुमार कुशागरा, दोनों को ही अभी मैं नहीं ले रहा क्योंकि खेलने के चांसेस दोनों के ही कम हैं, और खेलेंगे तो भी मैं टीम में नहीं रख पाऊंगा। बल्लेबाजी में सबसे पहले शुभमन गिल का नाम है, prince of Gujarat, prince of Ahmedabad मुझे कहना चाहिए, क्योंकि अहमदाबाद के वेन्यू पे बहुत बढ़िया खेलते हैं ये, तो इनको रखना है। सामने खलील का डर है जो मैं आपको समझा चुका हूँ, बट बाकी चीजें इनके फेवर में है, मैचअप में भी बहुत दिक्कत नहीं थी, खलील एक जरूर थ्रेट रहेंगे। ट्रिस्टन स्टब्स प्लेयर अच्छे हैं, धाकड़ खेल रहे हैं, मैंने ज्यादा प्लेयर नहीं देखे जिनका राशिद और नूर के सामने भी मैचअप अच्छा हो। ट्रिस्टन स्टब्स ने वो भी काम किया है, not bad option बिल्कुल ले सकते हो। मैं सबसे पहले गया हूँ बनारू साई सुदर्शन के लिए। सनाई, साई सुदर्शन बहुत अच्छे प्लेयर है, एलिगेंट लेफ्ट हैंडर, हर मैच में थर्टी प्लस किया लेकिन किसी मैच में फिफ्टी नहीं किया, तो तीस से पचास के बैरियर में अभी तक रह रहे हैं, होपफुली कुछ बड़ा करके दे। डिफरेंशियल तौर पे सीवीसी भी आज आप कर सकते हो। डेविड वार्नर को मैंने दोस्तों लिया है, हालांकि पिछले कुछ मैचेस में इनकी स्कोरिंग कम हुई है, बट मैं इनको लेकर चला हूँ। टॉप स्कोरर्स में ज्यादातर आईपीएल में आते हैं, one of the best players in IPL, most half centuries as an overseas Indian players के अलावा मैं जो कह रहा हूँ ओवरसीज प्लेयर्स में सबसे टॉप पे इनकी फिफ्टीज रही हैं, और ये बहुत मतलब ऐसे खिलाड़ी हैं जो काफ़ी आईपीएल एक्सपीरियंस रखते हैं। Prithvi Shaw player again good है, सामने उमेश यादव है, देखो उमेश यादव का ही मैचअप था शॉ और वार्नर के आगे।
मैं बैक कर सकता हूँ शॉ को इस मैच में। Shaw is one of the player जो अभी थोड़ा अच्छा खेल रहे हैं, इवन वार्नर से ज़्यादा स्कोरिंग कर रहे हैं, कैन बी बैक्ड और स्मार्ट खेल रहे हैं क्रिकेट। मैं बताऊँ क्यों, अगर थर्टी यार्ड सर्कल है ना, जब आप पावर प्ले में खेलते हो आपको पता है सर्कल में ही सारे खिलाड़ी रहने हैं, सिर्फ दो खिलाड़ी बाहर रहने हैं। ये सर्कल के ऊपर लगा रहे हैं बस, जैसे लॉन्ग ऑन पे फील्डर नहीं है तो बस सर्कल के ऊपर मार देंगे, लॉन्ग ऑफ पे फील्डर नहीं है तो बस सर्कल के ऊपर मारेंगे कि भाई मुझे चौका मिल जाए, जो कि पावर प्ले में होना चाहिए। तो बहुत फायदा उठा के खेल रहे हैं पृथ्वी शॉ, जो देख के मजा आ रहा है। विजय शंकर अभी थोड़ा कम ही खेल रहे हैं, देखना कोई ना कोई मैच आता ही है, एक मैच में चल जाते हैं आके। वो ग्रैंड लीग वाला मैच ही बनता है, स्मॉल लीग में इनको कोई नहीं लाने वाला। ग्रैंड लीग में फिर भी आप ट्राई कर सकते हो। मिलर की भी इंजरी कंसर्न है, अभी खेलेगी कि नहीं कंफर्म नहीं। जेक फ्रेजर मैकगर्क आए थे लास्ट मैच में वन डाउन पे और बहुत धाकड़ नहीं खेल के गए थे, बहुत तेज खेल के गए थे। और इनका दो ही गियर है, एक तो फर्स्ट गियर थोड़ा सा स्पिन के आगे टाइम ले लेते हैं, पेस के आगे तो भाई ये छोड़ते नहीं। और स्पिन भी अगर बहुत बढ़िया क्वालिटी स्पिन हो, जैसे लास्ट टाइम कृणाल पांड्या के आगे इन्होंने लगाए थे, बिश्नोई के आगे रुक गए थे, तो टॉप क्वालिटी स्पिनर इनको तंग कर सकते हैं जो गुजरात में है, नूर भी हैं और राशिद भी। देन विलियमसन प्लेयर अच्छे हैं, लेकिन अगेन सारे ओवरसीज प्लेयर तो खेल नहीं सकते, तो विलियमसन खेलेंगे तो एक गुड प्लेयर है आपके लिए। फैब फोर में आते हैं विराट, जो रूट, स्टीव स्मिथ के साथ, तो कहीं ना कहीं नाम जिनके साथ है काम भी उनके जैसा कर सकते हैं। और मेरे लिए वर्ल्ड के फैब टू हैं पर्सनली मेरे लिए, क्योंकि ये ऑल फॉर्मेट प्लेयर हर फॉर्मेट में खेल सकते हैं। रिकी भुई, अभिनव मनोहर, यशदुल, स्वास्तिक चिकारा, इन सब पे भी मैं ध्यान नहीं दे रहा। ऑलराउंडर में मैंने सबसे पहले राशिद को रखा, अक्षर को रखा। ये दोनों ही स्पिन बॉलिंग ऑलराउंडर है जो कि आपको बल्लेबाजी से भी पॉइंट दे देते हैं। लास्ट टाइम राशिद खान ने चौबीस नॉट आउट मार के जिताया भी। Axar can contribute with the bat और लेफ्ट आर्म स्पिन भी करते हैं। दोनों ही अच्छे प्लेयर आपके लिए, दोनों ही आपकी टीम में अच्छे पॉइंट दे सकते हैं, क्योंकि ये भाई ट्रू क्वालिटी ऑलराउंडर्स हैं। देन दोस्तों राहुल तेवतिया जो कि सिर्फ बैटिंग कर रहे हैं, बॉलिंग ज्यादा नहीं कर रहे। उमरजाई को अभी टीम खिला नहीं रही, इंजरी कंसर्न है, यदि खेलते हैं स्टार्ट में ओवर करेंगे और बैटिंग भी। उमरजाई को लेना ही होगा अगर वो खेले तो, छोड़ेंगे नहीं उनको। देन सुमित कुमार को मैं नहीं ले रहा। शाहरुख खान, शाहरुख खान आपको हार्ड हिटिंग फिनिशिंग करके देते हैं, टीएनपीएल में स्पिन बॉलिंग भी करते थे, यहाँ पे नहीं करेंगे। ललित यादव को भी मैं नहीं ले रहा, जो कि पार्ट टाइम स्पिन डालते हैं एंड बैटिंग भी करते हैं, बट मैं उनको ललित यादव को पिक नहीं कर रहा। बॉलिंग में दोस्तों खलील अहमद को यहाँ पे स्विंग मिल सकती है, तो एक चॉइस खलील अहमद रहेंगे हमारी। मोहित शर्मा डेथ बॉलिंग कर रहे हैं तो वो भी मेरी चॉइस रहेंगे, क्योंकि गुजरात के वेन्यू पे ये टॉप विकेट टेकर है अहमदाबाद पे, ठीक है। कुलदीप यादव की बॉलिंग बड़ी चमक रही है भाई, लास्ट मैच में भी विकेट लेके गए, इनको मैंने पिक किया। उमेश यादव को मैं पिक नहीं कर रहा, हालांकि मैचअप इनके दोनों वार्नर और शॉ के आगे अच्छे थे। ईशांत शर्मा को भी मैं पिक नहीं कर रहा, बट ये ऐसा ग्राउंड है जहाँ टेस्ट मैच लेंथ ना चलती हैं। मोहम्मद शमी ने यहाँ पे बहुत लोगों को आउट किया था अपने टेस्ट मैच लेंथ से, वही टेस्ट मैच लेंथ ईशांत शर्मा को भी डालनी आती है। मतलब ये वैसी है भाई जहाँ पे ना मिडल में आपको बीच में बॉल स्विंग होती दिखती है, तो आप ट्राई कर सकते हो। Not bad option Ishant Sharma इस मैच में। मैं ज्यादा मैचेस में रिकमेंड नहीं करता, इस मैच में बोल रहा हूँ क्योंकि ये ग्राउंड थोड़ा ऐसा है। मुकेश कुमार डेथ बॉलिंग करेंगे और इनको भी मैंने रखा है, साथ में नूर अहमद है जो चाइनामैन गेंदबाजी करेंगे।
स्पेंसर जॉनसन का मैं थोड़ा शक शक पे हूँ भाई कि इनको खिलाया जाएगा या नहीं, क्योंकि पिछले कुछ मैचेस में विकेट नहीं मिला, हालांकि इकोनॉमी ठीक रहा है, बाकी बॉलर्स के मुकाबले रन कम खाए हैं। तो नूर अहमद और स्पेंसर, अगर स्पेंसर खेलेंगे तो उनको रखूंगा, पहली प्रेफरेंस मेरी तेज गेंदबाज को, लेकिन अगर नहीं खेल रहे तो मैं नूर अहमद को रखूंगा। बाकी ऑप्शंस बहुत है, साई किशोर आपके लिए खेले तो not bad option, Jhye Richardson medium pacer है, और कोई खेलेगा तो मैं ध्यान नहीं दूंगा। लिजार्ड विलियम्स है साउथ अफ्रीकी डेथ बॉलर, यदि खेलेंगे आईपीएल में तो अपनी डेब्यू करेंगे अगर ये मैच खेलते हैं तो, और किसी पे ध्यान नहीं देना। फिलहाल मैं स्पेंसर जॉनसन को पिक कर रहा हूँ, यदि स्पेंसर जॉनसन खेलते हैं ठीक है, नहीं खेलेंगे तो मैं नूर अहमद को रख लूंगा, ठीक है, सिंपल सी बात है। अभी लास्ट मैचेस में स्पेंसर जॉनसन खेले तो मैंने उनको पिक किया है। अब इसमें सीवीसी की ऑप्शन देखो दोस्तों, मेरी टीम थोड़ी सी अलग है, मैं देख रहे हो आप तो 200-200 रन लग रहे हैं हर वेन्यू पे, 270 भी दो बार क्रॉस हो चुका है, मतलब 263 का स्कोर तीन बार क्रॉस हो चुका है, तो रिकॉर्ड तो टूट रहे हैं और बल्लेबाजों का टूर्नामेंट बना रखा है इन्होंने। लेकिन मेरी टीम थोड़ी डिफरेंट है, तो अगर आप चाहें आप सेफ जा सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा बल्लेबाज लेके। सीवीसी के ऑप्शंस मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। एक तो ऑप्शन रहेंगे राशिद खान, दूसरा ऑप्शन अगर रिस्की जाना है मोहित शर्मा क्योंकि डेथ बॉलर है, सेफ जाना है बैटिंग से शुभमन गिल हैं और साई सुदर्शन हैं और वार्नर हैं, तो ये सेफ ऑप्शन हो जाते हैं। मैं थोड़ा सा रिस्क गया हूँ, थोड़ा सा सेफ गया हूँ। कैप्टनसी मैंने अपनी दी है राशिद खान को, with the bat and ball contribute कर सकते हैं, कैचिंग पोजीशन में भी रहते हैं, चार ओवर आपको दे देते हैं, आपको सिक्स डाउन बैटिंग दे देंगे, आपको हार्ड हिट दे देते हैं, आपको कैचेस दे देते हैं, तो गेम में रहते हैं। प्लस मेरे वाइस कैप्टन है शुभमन गिल, जो इस वेन्यू पे अच्छा खेले हैं। इनका मुझे एक डर जरूर है सामने खलील का, क्योंकि खलील ने इनको कई बार आउट किया है दोस्तों, ये दे, चीज देख के चलना। उम्मीद करता हूँ मेरी वीडियो से आप समझे। Captain Rashid, vice captain Shubman Gill. अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल पे जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो पे लाइक करें और जरूर जुड़ जाए हमारे फोरकास्ट परिवार में। टेलीग्राम लिंक का वीडियो में डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जल्दी से डिस्क्रिप्शन चेक कर लो या टॉप का कमेंट भी चेक कर लो, टेलीग्राम में आना है। बाकी यूट्यूब पे सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से आ जाइए, सब्सक्राइब करके वीडियो पे लाइक कर दीजिए। अगली वीडियो में मिलता हूँ।